जहीं दोस्तों स्वागत है आपका हमारी यूटूब चैनल में आज के वीडियो में लेकर आए हैं यहाँ पर हिंदी साइट में आदुने कल में भारते नुएक से सम्मंदित महत्वपूर्ण कॉस्चन अंसर तो सभी लोग आजाईएगा रोज अपनी एक लास होती है रात्री में दसवजे हिंदी साहितिकी और यहाँ पर आपके महत्वपूर्ण कॉस्चन अंसर है सभी लोग वीडियो को लाइक कर ले हैं चनल को सस्क्राइब कर ले हैं और जादा से जादा वीडियो को सेर करें आज का अपने यहाँ पर फर्ष्ट कॉस्चन क्या पूंचा गया है तो देख लेते हैं यहाँ पर आज का फर्ष्ट कॉस्चन है धन्य भूमी भारत सब्रतनन की उपजावती इस पंती के आपको लेखक बताना है कौन माने जाते हैं इस पंती के लेखक ये चार विकल्प आपके आँपर दिये गए हैं बताइए क्या होगा सही राइट आंसर चैन कीजेगा चार विकल्प है सौनी देवी जी और लबली जी सिलपा जी तो आप सभी का सही राइट आंसर है पंद्रह में विकल्प नंबर आपका हमापर भी राइट आंसर है बदरी नारण आपक यहाँ पर सही right answer अँसर हो गयए बदरी नारण जी कि यह जो इपन्ती मानि जाती है विकल्प number B आपका सही right answer होगा question number आपक यहाँ पर 16 पूंचा गया है हिंदी साहिति के आदुनिक काल के परवर्ण तक माने जाते हैं कौन मानी जाते हैं ये आपको बताना है बताईएगा इंसा अल्ना खां है या फिर लल्लू लाल या रामप्रसाद नरंजनी या फिर भारतेंदू हरिश्चंद्र सरेल क्वास्चन है मैं तो पूर्ण क्वास्चन आपसे पूंचा गया है हिंदी सायत के आदुनिक काल के विकल्प नमबर चार आप सभी का सही राइट आंसर यहां पर है बिल्कुल सही राइट आंसर बहुत बढ़ी अंगला क्वास्चन देखेगा क्वास्चन नमबर आपका यहां पर सत्रह पूंचा गया है इन मुसल्मान हरी जनन पर कोटन हिंदू बारिये ये किसने लिखने आलम या फिर भारतेंदू सत्रह वा क्वास्चन है और आप सभी का सही राइट आंसर है यहां पर सत्रह में विकल्प नमबर डी राइट आंसर यह भारतेंदू जी की पंती मानी जाती है जो कि कई बार पूंची गई महत्वपून क्वास्चन है अंगला क्वास्चन यहां पर देखते हैं देखे अठारेवा कॉस्चन है नव जागरन का अग्रदूत हिंदी के किस लेकर को का जाता है बताइए अठारे में चैन कन्ना है कौन है से परसा सितारी हिंद है या फिर भारत्यंदू है मावीर परसा दुबेदी है या फिर मैथली सरण गुप्त है नव जा यहां पर भी राइट आंसर भारत्यंदू भारत्यंदू आपका यहां पर जो है एक वास्चन मत्पूर्ण है और विकल्प नंबर बी जिन्होंने भी चैन किया उनका यहां पर सही राइट आंसर होगा बिल्कुल सही अंगला क्वास्चन यहां पर दिया ग्या है भारत्यं दिंखर जी तो भारतंदु को पनर जागल काल किस आलुचक ने कहा है और आप सभी का सही राइट आंसर है वीके अजुकेसन जी 19 में विकल्प नमबर 4 राइट आंसर है यानि कि डाक्टर नगेंद्र यहां पर सही राइट आंसर होगा इन्होंने भारतनुजी को जो है उसको पनर जागना काल कहा है विकल्प नमबर 4 आप सभी का सही राइट आंसर होगा बकरी बिलाप किसकी काभी कृती मानी जाती है बकरी बिलाप बताना है बताईए क्या होगा सही राइट आंसर बकरी बिलाप बताना है प्रयमगन प्रताप नाराल मिस्त्र या भारतनुजी या सर्वेसो द्याल सक्सेना विकास निर्मल जी तो आप सभी का सही राइट आंसर ह लीच में अपका विखल्प नंबर यहाँ पर जो सी है वैरी आइन्व कि भारतेम्दू हरश्चंद्र आपका सहिर आइन सर है बकरीवलाप किसकी का विक्रथी मानी जाती है बहुत ही सरल पेपर आये था और कौन करे जो नहीं कसकत सुनी बिपती बाल बिदबन की यह पंती आपको 21 में बताना है 21 में जो पंती दी गई है बहुत है बताइए किनकी मानी जाती है प्रताप नारल मिस्र या फिर प्रियमगन ये चार विकल्प है अनुजी इनमें से आपको चैन करना है कार्तिक जी क्या होगा सही राइट आंसर जीतु जी तो कौन करे जो नहीं कसकत सुनी बिपती बाल बिद बन की ये पंती मानी जाते है किनकी किस में आपका एक राइट आंसर प्रताप नारल मिस्र जी कि ये पंती मानी जाती है बिलकुल सही राइट आंसर आप सभी का यहां पर विकल्प नंबर एक जो है सही राइट आंसर आया है अंगला क्वास्चिन देखेगा क्वास्चिन नमबर आपका यहां पर पूछा गया है 22 वा कॉस्चन है आनन्द अर्नोदय किसकी का प्विकर्ति है बताईए आनन्द अर्नोदय अनल जी बिल्कुल क्या होगा सही राइट आंसर हां तनू जी बिल्कुल तो 22 वा कॉस्चन है और बाइस का सही राइट आंसर है आनंद अनोद है किसकी कब करती है तो वेकल आपका है आपर बाइस में जो भी है बहराइट आंसरों का प्रेम घन आपका सही राइट आंसर है बिलकुल सही राइट आंसर आप लोगों ने भी जन्वने भी चैन किया है उनका सही राइट आं आँसर क्वास्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् भारतेंदु जिनानभी चैन क्या है उनका सही राइट आंसर है अंगला क्वास्चन देखेगा योग मंगल शुरोत्र नामक प्रिकृति परक रचिना किनकी मानी जाती है योग मंगल बताना है यह आपको चैन करना है बताइए क्या होगा राइट आंसर रादा कृष्णदास जगमोहन सहें अम्विका दत्व्यास या फिर प्रेमगन क्वास्चन मत्पूर्ण है आपका यहां पर दिया गया है चौबिस बास्चन हाँ लबली जी विल्कुल तो आप सभी का यहां पर सही राइट आंसर क्या होगा बताइए चौबिस बास्चन है चार पाँच क्वास्चन जो है तोड़ी से अलग टाइप के पूँचे गए थे आज की एक्जाम में पंजाब में जो गलत थे और आपका यहां पर क्वास्चन नमबर 24 है योग मंगल सुरोत नामक प्रकृति परक रचना किसकी मानी जाती है और आप सभी का सही राइट आंसर है चौबिस में विकल्प नमबर आपका यहां पर डी राइट आंसर है आनि कि प्रयमगन आपका यहां पर सही आपके लिए बताना है प्रयमगन जी नियन नार दिया है भारतान दू या फिर बालकेशन भट्टे तनमाई जी विल्कुल तो आप सभी का सही राइट आंसर है question number 25 में पंजाम में जो इसी तरह के question जो है पूंचे जाते हैं और जो पिछली बार का हुआ था उसमें भी इसी तरह के question पूंचे गए थी अपने यहाँ पर UP में पूंचे जाते हैं हिंदी हिंदू हिंदोस्तान नारा किस ने दिया था यह आप से पूंचा गया है 25 वा question है और आपका विकल्प number C राइट आंसर है पृताप नारण में जो है इसका बहुत पृत पृताप है इस नारे का बहुत अधिक पृताप है तो यह पृताप नारण मिस्तर जी का यह नारा माना जाता है हिंदी हिंदू हिंदोस्तान अंगला question है आपर क्या पूंचा गया है देखेगा भीतर भीतर सब रस्चूंस है हसी हसी के तनमन धनमूस है किसकी काप पंती माली जाती है 26 में आपको चैन करना है बताइए 26 का सभी राइट आंसर क्या होगा जोती जी भारतेंदू या फिर बालकेशन बढ़ते बालकेशन प्रेम गान या फिर ताप नारा मिस्तर और आप सभी का सभी राइट आंसर है विल्कुल तनू जी हाँ लवली जी है सही जो हमाचल का भी कठन क्वास्चन वाला पेपर आता हमाचल में भी यूपी में भी और आप सभी का यहाँ पर सभी राइट आंसर है जो पंती है पंती आपकी मानी जाते किनकी भारतेंदू जी की पंती है वेकल्प नंबर एक आपका यहाँ पर सही राइट आंसर है, वेकल्प नंबर एक जिन्वा ने भी चैन किया उनका सही राइट आंसर होगा विलकुल सही बहुत बड़ियां अंगला गौस्चन देखे सू कभी सथ सही नामक का ब्रक्रती किसकी वानी जाती है? बताएए सू कभी सतसाई पूंची जाती है भत पूर्ण क्वाश्चन है और आप सभी का सही राइट आंसर है क्या होगा सही राइट आंसर क्वाश्चन नमबर 27 है और 27 में होगा ब्योगी हरी रादा कुष्णदास अंबिका दत्व्यास या फिर रादा चरण गो स्वामी तो आप सभी का सही राइट आंसर होगा यहाँ पर question number 27 में विकल्प नमबर जो C है वह राइट आंसर है अम्बेका दत्व्यास यहाँ पर सही राइट आंसर होगा अम्बेका दत्व्यास सुक अभी सस्य नामक का विकृति यह पूंचा गया है अम्बेका दत्व्यास जी की मानी जाती है दो की question number 28 यहाँ पर पूंचा गया भारतेंदू ने प्रातह समीरन कवीता में किस चंद का प्रियोग किया गया है यह आपको बताना है क्या होगा सही राइट आंसर बताए जैन कीजेगा सुनित सिंग जी चार विकल्प आपके यहाँ पर दियेगा है बंगला के पयार चंद हरीगीति का रोला या पर कुंडलिया यह मत्पून question है question number 28 है 28 में चैन करना है सही राइट आंसर और बिल्कुल सही राइट आंसर आ रहा है कि विकल्प नंबर यहाँ पर एक सही आंसर है कि भारत्यंदू के प्राता समीरन कवीता में जो है बंगला के पयार चंद का इसमें प्रियोग किया गया है तो उस अभी लोग ने यहाँ पर सही राइट आंसर होगा अंगला क्वास्चन यहाँ पर क्या पूँचा गया है देखें क्वास्चन नंबर आपका 29 यहाँ पर दिया गया है यहाँ पर की भारत्यंदू किस उपनाम से उर्दू में कवीताई करते थे तो आप सभी का क्या होगा सही राइट आंसर भारतेंदू किस अपनाम से उर्दो में कभीताइं करते थे दद्दा या फिर जकी या सूकभी या फिर रसा चैन करना है मत्यपोन क्वास्चन पूछे गया है और अनिल जी बिल्कुल तुक्क लगाते जाएं अनिल जी तो विकल्प नंबर आपका 29 में जो सही राइट आंसर है वह आपका विकल्प नंबर जो D है राइट आंसरों का रसा आपका यहां पर सही आंसर है रसा आपका सही राइट आंसरों का बिल्कुल सही बहुत बढ़िया अंग्या क्वास्चन यहां पर पूंचा गया है question number आपका 30 दिया गया है कि अजात सत्रू किसे कहा जाता है अजात सत्रू कहा जाता है प्रियमगन को या फिर भारतेंदू या जगमोहन सें या फिर प्रताप नारण मिस्र question number आपका 30 यहाँ पर पूंचा गया है और 30 में आप सभी का सही right answer क्या होगा question number आपका 30 है और सही right answer आरहा है कि अजात सत्रू का जाता है किसको तो विकल्प number आपका यहाँ पर 30 में भी right answer होगा भारतेंदू आपका यहाँ पर सही right answer होगा विल्कुल सही हैनी के लिए अजात सत्रू का जाता है बहुत बनिया महत्वपून कॉस्चन यहाँ पर पूँचा गया है अंगला कॉस्चन यहाँ पर देखते हैं कॉस्चन नमबर आपका यहाँ पर पूँचा गया है 31 कॉस्चन है कि राधा मुक सोडसी किसकी काब्यकृती मानी जाती है साकर जी चन कीजेगा सभी लोग माटपूर्ण क्वास्चन आपसे पूंचा गया है और राधा मुक सोड़ सी किसकी काप्य करती है और 31 में आपका सही राइट आंसर है विकल्प नमबर आपका यहाँ पर भी राइट आंसर है गोबिंद गिल्ला भाई आपका सही राइट आंसर होगा और 32 में आप सभी का क्या होगा सही राइट आंसर भारत बारह मासा और आप सभी का यहाँ पर सही राइट आंसर है 32 में विकल नमबर जो आपका यहाँ पर C है वैं सही राइट आंसरों का यानि की रादा केशन दास आपका सही राइट आंसरों का भारत में जो है बारह मास बारह मास रादा केशन के जो है दास है 12 मास तुरादा कृष्ण दास आपका यहाँ पर सही राइट आंसरों का भारत वारह मासा के रचिनाकार और कॉस्चन नमबर आपका यहाँ पर पूंचा गया है सोईता जी 33 वा कॉस्चन है बिहारी सबसाई की आधार पर कुंडलिया चंद में बिहारी बिहार नामक का विकरती किसकी है बताइए बिहारी बिहार तो आप सभी का क्या होगा साई Ćंसर क्वास्चिन मत्पूर्ण है 33 इस वाक्वा sanction यहाँ पर पूछआ गया है और ब्यारी ब्यार नाम का विकिति किसकी मानी जाती है तो आप सभी का साई आंसर है ग्वास्चिनमा अंविकलप नंबर भी राइट आंसर होगा अम्विकादत्वियास आपका सही आंसर है अम्विकादत्वियास, जिनन विचेन क्या है उन का सही राइट आंसर है महत्पू опыт question पूँचा गया है question number आपका यहांपर 33 का was will write answer है बीर सथ सही किसकी काभविकृती है बीर सथ सही आपके लिए बताना है बताइए, बीर सत्सई किसकी काब्वे करती है, महत्यकून कॉस्चिन आपसे पूँचा गया है और आप सभी का सही राइट आंसर है कि बीर सत्सई तो मानी जाते हैं किन की हाँ अनिल जी विलकुल, विकल्प नंबर आपका 34 में जो बीर सत्सई नामक करती है अबियोगी हरी की मानी जाती है वियोगी हरी आपका यहाँ पर सही राइट आंसर होगा विकल्प नमबर आपका यहाँ पर जो सी है वैं सही राइट आंसर है अंगला क्वास्चन यहाँ पर देखते हैं क्वास्चन नमबर आपका यहाँ पर पूंचा गया है 35 खड़ी बोली का पद्द्य रचना खड़ी बोली की पद्द्य रचना किसकी है यह आपको बताना है अईद्या सांपाद्य हरियोद भारतेंदू अईद्या प्रसाद खत्री या पिर प्रताप नर्हें मिस्र कॉस्चन नमबर आपको यहाँ पर 35 दिया गया है नामबिर जी और आप सभी का सभी रचना मानी जाती है 35 में किन करी यह मानी जाती है अईद्या प्रसाद खत्री अईद्या प्रसाद खत्री की रचना मानी जाती है विल्कुल सई राइट आंसर है विकल्प नमबर सी आपका यहाँ पर सई राइट आंसर होगा अंगला क्वास्य ने आपर देखिए विजाईनी विजाई विजाई वेजन्ती यह आपको बताने कवीता किस कवी की है भारतेंदू प्रताप नारण विस्रे प्रेम गान या फिर बालिकेश ने भट्टे 36 का सई राइट आंसर वताना है विजाई नी विजाई वेजन्ती यह कवीता किनकी मानी जाती है और 36 में आप सभी का सई राइट आंसर है कि यह जो कवीता है यह मानी जाती है किनकी भारतेंदू जी की भारतेंदू आपका है आपर सहीधाईट आंसरोंगा विकल्प नमबर एक जिन्हों designers क्या है उनका सहीधाईट आंसर है बेलकुल चाहिए बहुत बढ़ियां अंगला कॉस्टेंद देखेगा अंगला कॉस्टेंद यह आपर दिया गया है हम भारत भारत बासन पे अब दीन दयाल दया करिए यह पंती आपको बताना है किनकी मानी जाती है भारतेंदू या फिर राधाचर्ण गुस्वामी प्रेम गान या फिर प्रताप नरण मिस्र question number 37 है और 37 का सही right answer प्रियंक का यादब जी क्या होगा right answer तो विकलन नमबर आपका 37 में D, right answer हो का, प्रताप नरानमिस्र हो सही, right answer विकल्ब न्मबर, चार, आपका सही, answer ये प्रताप नरानमिस्र जी कि ये जो है, पंती मानी जाती है विकल्ब नंबरे D, आपका सही, right answer एंग़ला, question आपा देखे, भारतिन दू ने पेरोडी लिखी है समधिन मदुमास ने जमाने की मुकरी बंधर सभा या पिर सभी तो क्वाशन नमबर 38 है आपका 38 का सही राइट आंसर वताना है रवी कांत जी क्या होगा सही राइट आंसर महत्पून क्वाशन है भारतेंदू ने पेरोडी लिखी है तो आप सभी का 38 में विकल्प नमबर जो दिया गया है आपर सी वह राइट आंसर है बंधर सभा आपका तनमय जी विल्कुल सही राइट आंसरों का विकल्प नमबर सी जनौने वी चैन क्या है उन सभी का सही राइट आंसर है बेजे गाव जिला उन्नाव की रहने वाले थे, कौन थे बताईए, बेजे गाव जिला उन्नाव की रहने वाले थे भातेंदू, प्रताप नरण मिस्रे, जग मोहन सें, या फिर रादा किर्ष्ण दास, हाँ, बिल्कुल सही, तो कौस्टन नमबर आपका यहाँ पर 49 का सही राइट आंसर होगा, कि बेजे गाव जिला उन्नाव की रहने वाले कौन थे, 49 में आपका राइट आंसर है, कि बेजे गाव जिला उन्नाव में रहने वाले भाय थे जिनका प्रताप था, प्रताप था जि सबी लोगों ने आपर चैनि क्या है कवीता वर्दनी सभा के संस्तापक आप के लिए बताना है कौन है बाबा सुमेरू से है या फिर भारतेंदू है या तोता राम है या फिर गुलाब राय है क्यों मत पूर्ण है चालिस वा क्यों आपसे पूँचा गया है वो चालिस में सभा वर्दनी सभा के संस्तापक और कौन माने जाते हैं तो भी राय आउंसर होगा यानि की भारतेंदू भारतेंदू आपका ववीता जी सभा राय आउंसर है विकल्प नंबर यहाँ पर जिन्ह कॉस्चिन नमबर आपका यहां पर एक तालिस मूचा गया वे पूरवी पन की परवाय ना करके अपने बे सवारे की ग्राम में कहा बते हैं उस सब्दे भी बे धलक रख दिया करते थे सुकली जी की इन पंतियों का संबंध किस्ते है बताईए बारतेंदू से बालकश्न भट से या फिर दो विकल्प आप कि यहां पर दियेगा है प्रेमगन से या प्रताप नार्ण मिस्र से तो क्या होगा सही राइट आंसर एक तालिस में इन दो विकल्प में सही बता दीजिगा और आप सभी का सही राइट आंसर है एक तालिस में एड़ी राइट आंसर होगा या आप नारण मिस्र होगा सही राइट आंसर विल्कुल सही आंसर आप लोगों ने चन क्या है यहाँ पर सभी लोगों ने और अंगला क्वास्चन यहाँ पर पूंचा गया है आचार रामचन सुकली की दरश्टी में किस योग के लेकोकां की दरश्टी व्याकरण के नियुमा पर अच्छी तरह नहीं जमी थी यह आपको बताना है बताईए गा रमा जी क्या होगा सही राइट आंसर दुबेदियोग भारतें दुद्योग या चायाबाद या फिर प्रगतिवाद ये चार विकल्प हैं और क्या होगा सही राइट आंसर हाँ नीतु जी बिल्कुल तो आप सभी का वहाँ पर आपका जो है चालिस में चालिस में आपका वो विकल्प नंबर भी ही आपका सही राइट आंसर है वहाँ पर चालिस में सत्यंद्र जी और यहाँ पर आपका जो राइट आंसर है question number 42 में बहे आपका भी होगा right answer यहापर भी भारतेंदू आपका सही right answer है बिल्कुल चाहिए भारतेंदू आपका सही right answer है आचा रामचंद सुकल ने प्रिथा मुत्तान का समय कब से कब तक है नरधारत किया है बताइए सुकल जी ने क्या होगा सही right answer तो question number आपका यहापर 43 है तो आप सभी का 43 में आपर क्या होगा right answer रामचंद सुकल जी ने प्रिथा मुत्तान का समय यह आपको बताना है तो आप सभी का सही right answer है 43 में विकल्प नमबर C आपका सही right answer होगा यानि कि यहाँ पर आपका 1868 से जो है 1893 यह रामचंद सुकल जी के अनुसार पूछा है तो रामचंद सुकल जी के अनुसार यह वाला जो समय है वह आपका सही right answer होगा बिल्कुल चाहिए तो विकल्प नमबर आपका यहाँ पर C जो है वह सही right answer होगा सभी लोगा ने आपर सही right answer चैन क्या इंगला question यह आपर देखेगा बारत्यंदू की किस कवीता में विदेशी बस्तुआं के वहसकार की प्रित्यक्स रूप से प्रेणा मिलती है बताइए किस में आपको चैन करना है भारत विच्छा में प्रिबोधनी में विजय वल्लिरी में या पिर रिम नाश्टक में क्या होगा सही right answer चैन कीजेगा सागर जी question number 44 है वो 44 में आप सभी का सही right answer आ रहा है कि विकल्प नमबर भी right answer होगा तो विल्कुल सही right answer चैन कीजेगा अभी यान की प्रिबोधनी होगा सही right answer किस कवीता में बेदेशी वस्तों के वहिसकार की प्रित्यक्स रूप से प्रेणा मिलती है प्रिबोधनी जो की वारतेंदु जी की कवीता मानी जाती है अंगला कॉस्चन या पर देखते हैं देखे क्या पूँचा गया है कि आदुनिक काल को नभी नकाल किसने कहा है बताइए आदुनिक काल को नभी नकाल कॉस्चन नमबर 45 आप से पूँचा गया है और 45 में आपका नहां पर सभी का सही right answer क्या होगा चैन कीजेगा चार विकल्प आपके दे गए हैं और आप सभी लोग बता रहे हैं यापर कि आदुनिक काल को नभी नकाल कहा है के नोंने विकल्प नमबर एक सही right answer है गुलाब राय ने गुलाब राय आपका यहाँ पर सही right answer का बिल्कुल सही right answer चैन क्या है विकल्प नमबर एक अंगला question यहाँ पर देखेगा question नमबर आपका यहाँ पर पूँचा गया है चालिसवा question चित्चयत की चांदनी चाह बरी चर्चा चलिवे की चलाईए ना समस्या पूर्ती किस कभी की है यह आपको बताना है बारतेंदू, प्रेमगान, अम्विकादत्यव्यास या फिर जगमोहन से हैं चालिसवा question यहाँ पर पूँचा गया है और चालिसवा question यहाँ पर पूँचा गया है और चालिसवा question का आप सभी का सही right answer क्या होगा बताईए तो बिल्कुल सही right answer है विकलत नंबर यहाँ पर जिन्होंने change क्या है B, उनका होगा सही right answer यानि की यह समस्या पूर्ति किसका भी की है प्रेमगन आपका यहाँ पर सही right answer होगा जो कि यहाँ पर सभी लोगों ने प्रेमगन राइट answer चेंन क्या है पपीया जब पूछे है प्यू कहा पंती किस की मानी जाती है? बताएए तो क्या होगा सही right answer? हाव लबली जी बिल्कुल सही बहुत बडिया Maria question number आपका 47 पूछा गया है? पपीया जब पूछे है प्यू कहा पंती किस की मानी जाती है? तो आप सभी का यहांपर सही राइट आंसर है, 47 में, विकल्प नमबर 1, पृताप नारलमिसर अंबिकाद अभरत्यंदू या पृताफ नारलमिसर की यह पंती माली जाती है, विकल्प यह जिन्होंने भी चैन किया उनका सही राइट आंसर होगा, बिल्कुल सही राइट आंसर है, इनमें से कौन सी रचिना भारतेंदू की नहीं है, नहीं आपके लिए बताना है, बताइए बरसा अबनोत, अंदेर नंगरी, पूलों का गुच्छा या फिर बरसा बिंदू, नहीं आपके लिए चैन करना है, सबी लोग लाइक अबस्ते कर लेंगे, एक बार वीडियो को रस्मी जी, जेनों ने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, लाइक अबस्ते कर लें, और शेयर कर दें, और इनमें से कौन सी रचिना भारतेंदू की नहीं पूचा है, तो और तालेस में आपका विकल्प नंबर, डी राइट आंसर हो क्या होगा सही राइट आंसर, भारतेंदू योग, दोबेदी योग, या फिर छायाबाद योग, या फिर प्रिगतिवादी योग, मत तो पूर्ण क्वास्चिन, और आप सभी का राइट आंसर है, क्या राइट आंसर है, यहाँ पर विकल्प नंबर यहाँ पर 49 में, जो आपका सही राइट आंसर है, भारतेंदू योग, जो पद्धिती रही है, लोग प्रिये का पद्धिती बहिए, समस्या पूर्ती रही है, विकल्प नंबर आपका यहाँ पर 100 जो है सही राइट आंसर होगा, जीर्ण जन्पद नामक प्रबंदे कृती, किसकी मानी जाते है जीर्ण जन्पद, प्रताप नामिस्र, रादा कृष्ण दास, जग्मोन सें या प्रियमघन, पचास का आपका सही राइट आंसर, सभी लोग चैन करेंगे मत्पूर्ण कौस्चन पूछा गया है, और आप सभी का राइट आंसरों का रंजना जी, युप्ति जी और कार्ति जी कौस्चन नमबर पचास में प्रियमघन राइट आंसर लगा देते हैं, जीर्ण जन्पद, हाँ, तरंगा बाला जी विल्कुल, तो जीर्ण जन्पद आपका यहाँ पर यहाँ पर ये प्रियमघन जी की रचना मानी जाती है, विल्कुल सही राइट आंसर सभी लोगों ने आपर चन किया है, अंगला कौस्चन ने आपर भारतेंदु जो है अब समाप्त हो गया यहाँ पर भारतेंदु योग, तो आपका यहाँ पर सही जो है आंगे बढ़ते हैं, तो दुबेदियोग पर आते हैं, दुबेदियोग के मत्रपूर्ण कौस्चन ने आपर पूं सीमा मानी जाते ऑपर मानी जाते आपके हम्हें पर यहां पर हो जो हर फिर ठांसर युद्ह बगाएं किसरी से 17 सीमा मानी जाती है की यहां पर подоб se 19n 20 आपके हो पर सी राइत आंसर होगा £raf 10 929 हैं पर सही राइट आंसर है विखल्प नमबर B आपका सही राइट आंसर होगा अंगला क्वास्चन या पर देखिएगा दुबेदियों का नामकरन किसके नाम पर पड़ा है ये आपके लिए बताना है बताईए जैन कीजिएगा हजारी परसाद दुबेदी, महाविर परसाद दुबेदी, सांती प्रे दुबेदी या फिर मेतली सरण गुपते और आप सभी का सही राइट आंसर है यहाँ पर कॉस्चन नमबर दो में विकल्प नमबर क्या होगा सही राइट आंसर सरल कॉस्चन पूछा गया है, महत्पूर्ण कॉस्चन है, विकल्प नमबर B आपका सही राइट आंसर है, दुवेदियोग का नाम करन दुवेदी, जो है माविर पर साथ दुवेदी के नाम पर किया गया है, अंग्या कॉस्चन देखेगा, दुवेदियोग को जागन सुधा कार काल किसने कहा है, क्या होगा सही राइट आंसर, और आप सभी का सही राइट आंसर है, यहाँ पर क्या होगा महत्पूर्ण कॉस्चन है, चार विकल्प आपक यहाँ पर दिये गए हैं, और आप सभी लोग यहाँ पर सही राइट आंसर बता रहे हैं, कि विकल्प नमबर जो तीन है तीन का D right answer होगा D यानि की आपका डाक्टर नगेंदर आपका सही right answer है डाक्टर नगेंदर ने दुबेदियुग को जागन सुधार काल कहा है बिल्कुल सही right answer है अंगला question आप पूँचा गया है देखेगा कि दुबेदियुग के संपूनता प्रतिनिधी कभी कौन है दुबेदियुग के पूँचा गया है चैन कीजेगा स्रीदार पाठक है हरियोद है, मेतली सन गुप्त है या फिर इन मेंसे कोई नहीं है और आप सभी का सही right answer है question number 4 में चार में आपका सही right answer चैन करना है दसमी जी विल्कुल स्रीदार पाठक है, हरियोद है मेतली सन गुप्त है या इन मेंसे कोई नहीं है तो चार में आप सभी का दी इसी right answer का दुबेदियुग के संपूनता प्रतिनिधी कभी कौन है मेतली सन गुप्त यहाँ पर सही right answer लगा देते है विकल्प नमर सी आप सभी लोगों ने सही right answer चैन किया है और सभी लोग एक बार वीडियो को लाइक अवस्य कर लेंगे यहाँ पर question number आपका पाँच पूचा गया है कभीता कामनी कांत किस कभी के लिए कहा गया है बताइए भारतेंदु यहाँ पर है मेतली सन गुप्त हल्योद जगनाद दास रतना कर या नातुराम सर्मा संकर और पाँच में आप सभी का सही right answer आ रहा है कभीता कामनी कांत और भारतेंदु प्रगेंदु यह जो है यह उपादियां दीगए है किन के लिए पाँच का आपसका सही right answer है नातुराम सर्मा संकर आपका विकल्प नंबर जो चार है आपका सही right answer होगा विल्कुल सही बहुत बढ़ी अंगला question यहां पर देखते है question number आपके यहां पर पूँचा गया अच्छ है दोवेदिव के सर्वसेष्ट प्रगीत कार कौन माने जाते है प्रगीत कार सबसेष्ट प्रगीत कार पूँचा गया है रोप नारण पांडे है लोचन प्रसाद पांडे है मुकुट दर पांडे है या इनमेंसे कोई नहीं है बताईए हत्पून question है चार विकल्प आपके हां पर दिये गए है और आप सभी का क्या होगा सही राइट आंसर इस सभी लोग बताईएगा हम हत्पून question है question number 6 और 6 में आप सभी का सही राइट आंसर है कि विकल्प number C राइट आंसर होगा यानि कि मुकुट दर पांडे दो बेदियुक के सबसेफ्ट प्रगीत कार के रूप में जाने जाती है कौन मुकुट दर पांडे जो कि सभी लोगों ने सही आंसर चैन किया है साथवा question पूँचा गया आचा रामचन सुकल जी ने दोतिय उत्थान का समय कब से कब तक नरधारित किया है रामचन सुकल जी ने पूँचा रामचन सुकल जी कि अनसर बताईए क्या ओगर राइट आंसर चंदन जी चैन कीजेगा अर्चना जी तो सुकल जी ने जो है दोतिय उत्थान का समय कब से कब तक नरधारित किया है साथ में आपको बताना है तो विकल्प नमबर आपका जो एक है वह सही राइट आंसर होगा नानि की विकल्प नमबर एक में आपका मुकुडदर पांडे यहाँ पर विकल्प नमबर एक में जो है रांचन सुकल जी ने चैन किया है वहाई 1893 से 1918 इस भी जो है यह वाला आपका सही राइट आंसर होगा विल्कुल सही राइट आंसर है अंगला कॉस्चन यहाँ पर देखते हैं कॉस्चन नमबर आपका यहाँ पर आठ दिया गया है अधिकार कोकर बैठना एह माद उसकर्म है इस पंती के रचेता आपके लिए बताना है कौन माने जाते हैं चार विकल्प आपके यहाँ पर दिये गए हैं सभी लोग चैन कीजेगा क्या होगा सई आंसर बताईए कई बार यह पंती पूँची जा चुकी है आपकी महत्त कुन पंती है अधिकार कोकर बैठना एह माद उसकर्म है यह पंती मानी जाते हैं किनकी विकल्प नमबर आपका भी राइट आंसर है कॉस्चैन नमबर आपका यह पर पूँचा गया है नौबा कॉस्चैन यह पर पूँचा गया है भारत वारती का पिरकासन किस वर्स हुआ है यह आपके लिए कॉस्चान नमबर नों में बताना है बताईए सबी लोग मत्त पूंढ Lookscheon पूँचा गया है चार विकल्प आपके देगा है 1912 में 1914 में या फिर 1916 में या 1918 में जो है वहाँ पर रामचन सुकली जी के अनुसार पूंचा था द Люб subscribers का समय का समय रामचन सुकली जी के अनुसार पूंचा था और यहाँ पर आपका सही राईट अंसर है कि भारत भारती का प्रिकासन किस बर्स हुआ तो 9 का सही राइट आंसर है विकल्प नमबर 1 यानि कि 1912 में भारत भारती का प्रिकासन हुआ था विल्कुल सही राइट आंसर है विकल्प नमबर 1 नीता जी नीता जी विल्कुल सही राइट आंसर भारत में हिंदी में स्वचंधता बाद का कभी कोन कहा जाता है हिंदी में पूचा गया है हर्योध है या पर राम्रेश्टर पाठी है श्रीधर पाठक है या रादा कृष्णे दास है और आप सभी का स्वचंधता बाद का कभी कोन कहा जाता है और आप सभी लोग बता रहे हैं कि यहाँ पर स्रीधर पाठक सही राइट आंसर होगा बिल्कुल सभी लोग ने आपर सही आंसर चैन किया है क्वास्चिन नमबर आपका है आपर 11 पूचा गया है गंगा उतरन किसने लिखा है रचिना आपके लिए बताना है किनकी मानी जाती है चार विकल्प आपके दिये गए है जगनाद दास रतना कर रामचरे तुपाद गया है सत्त नारण कभी रतने या पर डाक्टर सत्यंद तो विल्कुल सही राइट आंसर क्वास्चिन नमबर 11 में विकल्प नमबर आपका यहाँ पर जो एक है वह राइट आंसरों का जगनाद दास रतना कर जगनाद दास रतना कर आपका गंगा उतरन यह इनी की रचिना मानी जाती है जो कि कई वार पूँची गई है मत्त पू वाजपिय ने यहां चंदर ने या पिर डाक्टर सत्यंदर ने चेन कीजेगा बारह वा कॉस्चन यहाँ पर पूँचे गया है और बारह में आप सभी का सही राइट आंसर है यहाँ पर विकल्प नमबर भी राइट आंसरों का हिंदी हिंदी सब्दानु सासन किसने लिखा है कि सोरी दास वाजपिय यहाँ पर सही राइट आंसर है क्या है राइट आंसर कि सोरी दास वाजपिय होगा सही राइट आंसर विल्कुल सही जनों ने विकल्प नमबर भी चर्क्या है उनका यहाँ पर सही राइट आंसर है कि सोरी दास वाजपिय हिंदी सब्दानु सासन उद्दव सतक के लेखक आपको बताना है question number 13 है 13 का सही right answer चैन कीजेगा बताइए 13 में क्या होगा सही answer जगनादास रतना कर है सुर्दास है नंददास है या फिर सेबा राम है उद्दव सतक के लेखक आपसे पूशा गया है मत पूर्ण question है और आप सभी का सही right answer है कि विकल्प number 1 यहाँ पर सही right answer होगा जगनादास रतना करकी यह रचना मानी जाती है कौन सी उद्दव सतक बिलकुल सही रतना करकी पृसित रचना मानी जाती है question number आपका यहाँ पर चवदर पूशा गया है किसकी रचना रसग रंजन का जाता है यह आपके लिए बताना है कहा गया है डाक्र सत्यंदर की रचना को या फिर आचार हजारी पर साथ दुबेदी मावीर पर साथ दुबेदी या फिर हरियोद या मेहतली सरर गुपते बताइए किसकी रचना वो रशक रंजन कहा गया है चोधयवा क्वास्चन आपसे पूँचा गया है और चोधयवा सभी लोग यहाँ पर सही आंसर चेहन किये है यह विकल्प नंबर भी राइट आंसर होगा दवस का अउसान समीपिता गगन था कुछ लोहित हो चला ये पंती किनकी मानी जाती है ये महत्पूर्ण पंती है बताईए रोली जी किनकी पंती है विवेक जी साथ ये पंती किसकी है ये पूछा गया है साकेत की या फिर ये पंती साकेत से ली गई है अपरी प्रवास ये पर भी राइट आंसरों का यानि की प्रिय प्रवास के पंति मानी जाती है, दिवस का अवसान, सम्मीपता, गगनता, कुछ लोहित हो चला, बिल्कुल सही राइट आंसर, प्रिय प्रवास यहाँ पर सभी लोगों ने सही आंसर चेंग किया है, अंगला कॉस्चन पूंचा गय गर्ब रंडा रहस्य नामक जो सुप्रिसित ब्यंग कवीता मानी जाती है ये किन की है बताइए सोले में चैन कन्ना है चार विकल पर दिये गा है रोहनी जी सबी लोग बताएंगे महत्त पूर्ण कॉस्चन यहां पर पूंचे गया है और सत्त नाराय कवीरत न होंगे यहां सही आंचर या नातुराम सर्मा या रायदेल प्रसाद पून या गया प्रसाद सुकले सनेही गर्ब रंडा रहस्य नामक जो सुप्रिसित ब्यंग कवीता मानी जाती है वा क्वास्चन है और आप सभी का सही रायट आंचर है संगीता जी कमला जी सोले में क्या होगा रायट आंचर तो बहुत सारे लोगों ने यहाँ पर विकल्प नंबर भी रायट आंचर चैन क्या है नातुराम सर्मा आपका सही रायट आंचर होगा बिल्कुल सही नातुराम सर्मा जो है इनी की सुप्रिसित ब्यंग कवीता मानी जाती है कौन सी गर्ब रंडा रहस्य तो बिल् मत्पूर्ण कॉस्चन आंसर थे हिंडी सायट में जहां पर अपने भारतेंदु युक से और दुबेद युक से मत्पूर्ण कॉस्चन आंसर पड़े यहाँ पर तो सभी लोग वीडियो को लाइक कर ले है और अगर आप चैनल पर पहली बारा है तो चैनल को सस्क्राइब क करें और ओल पर क्लिक करें ताकि जो लाइक क्लास है उसकी नोटिफिकेशन आपके यहां तक सबसे पहले पहुंचे और जादा से जादा से जादा सेर करें और लाइक अवस्च कर लेंगे सभी लोग रोज अपनी रात्री में दस वजे क्लास होती है और एक सभाए नौ और आस्ता सिंग जी चभी संकर जी कलपना जी भवीता जी और कंचन जी सागर कुमार जी नांबीर जी सीमा सर्मा जी और स्वेता स्वेता जी वेगा चैनल जी रंजना जी रस्मी पाटक जी और संगीता गौतम जी संगीता रावेंद्र जी और बिनोत कुमार जी पृती ज जी और तनु जी, रिनु जी, कल्पना जी, रभीकांती जी, जोती जी, सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, रमा सर्मा जी, और सहली जी, सागर जी, सुईता जी, सुनित जी, और रस्वी पाटक जी, सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, पूजा गौर जी अनू पटेल जी और सिलपा जी प्रेंका जी जोती जिग्यानसू जी निवीदिता जी सभी लोग लाइक अबस से कर लेंगे जन्हों ने अभी तक लाइक नहीं किया है राम जी बिलकुल बहुत बढ़िया रिनू जी सभी के लिए बहुत बहुत तो आज के वीडियो में बस इतना ही और प्रीती प्रोहेज जी संगीता जी नीतु गुकता जी कल्पना बर्मा जी तो सभी के लिए सुपरात्री और तर्मय जी सभी के लिए जय हिंद